नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि जुलाई के महीने में आपके जीवन में तीन बड़ी घटनाएं होने वाली हैं तथा इन घटनाओं के कारण आपके जीवन और ज़िंदगी की रूपरेखा में काफ़ी बड़ा परिवर्तन होगा। आपके सुख साधनों के स्तर में बढ़ोतरी होंगे और आप अपने व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ में काफ़ी सुधार कर सकते हैं तथा जुलाई के महीने में आपके जीवन में तीन बड़ी घटनाएं होने वाली हैं। मित्रों सावधान, अगर आप अकेले हैं तभी इस वीडियो को पूरा देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को देखने से पहले किसी एकांत जगह में और अकेले हो जाएं, तभी इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बेहद ही रहस्यमय और बेहद ही खास रहने वाली है। क्योंकि जुलाई के महीने में होने वाली तीन घटनाओं के कारण आपके जीवन और ज़िंदगी की रूपरेखा में काफ़ी बड़ा परिवर्तन होगा, काफ़ी बड़ी खुशियां भी आप प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए मिथुन राशि वाले जातकों से विनती है कि वीडियो को पूरा अवश्य देखें तथा आपको बताना चाहेंगे कि अब आपको थोड़ी सी मेहनत करने से ही अपने उद्देश्यों को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। और आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तथा मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों से विनती है कि अगर आप महादेव के सच्चे भक्त हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें, क्योंकि महादेव इस महीने आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाले हैं। और महादेव का पावन महीना यानी सावन का जो महीना है वे 6 जुलाई से प्रारंभ हो रहा है, जिनके कारण आपको महादेव का विशेष आशीर्वाद भी प्राप्त होने वाला है। इसलिए महादेव के भक्तों से विनती है कि वीडियो को पूरा अवश्य देखें, क्योंकि महादेव इस महीने आपको चार महत्वपूर्ण संकेत भी देने वाले हैं। इन संकेतों के कारण आपके जीवन और जिंदगी की रूपरेखा में काफ़ी बड़ा परिवर्तन अवश्य ही होने वाला है। आपको बताएंगे सारी जानकारी, आपको पारिवारिक रिश्तों को मजबूत करने के बेहतरीन मौके मिलेंगे। थोड़ी सी मेहनत करने से आप अपने उद्देश्यों को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। आर्थिक स्थितियों में आपका अवश्य ही सुधार होंगे। व्यावसायिक कार्यों के लिहाज से आपका समय बेहतर बना रहेगा तथा आप अपने सुख साधनों में बढ़ोतरी कर सकते हैं। परिवार में आपकी जिम्मेदारियां भी पूरी हो सकती हैं और आपको शुभाशुभ फलों की प्राप्ति होंगे तथा गुरु के धनभाव में आगमन के कारण आपको धनलाभ की प्राप्ति हो सकती हैं और पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियों से आपको छुटकारा प्राप्त होंगे। आप हर काम को धैर्य और समझदारी से पूरा करने में काफ़ी सफल बने रहेंगे। वैवाहिक जीवन में आपके खुशियां बनी रहेंगी। जीवन में भी आपको खुशहाली प्राप्त होंगी तथा मनचाहा उपाय भी मनचाहे आप धन दौलत भी प्राप्त कर सकते हैं। आप अपने लक्ष्य भी अलग पहचान भी बना सकते हैं। आपको आपके कार्यक्षेत्र के अलावा।
अपने घर परिवार में भी काम करने के बेहतरीन मौके मिलेंगे। आप लोगों के प्रयास सफल होंगे। शनिदेव के आशीर्वाद से आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होंगी। आप नया साझेदार कर सकते हैं जो आपके सामाजिक दायरे को बढ़ा सकता है। महत्वपूर्ण लोगों के साथ आप संबंध को स्थापित कर सकते हैं तथा आपकी आर्थिक स्थितियों में अवश्य सुधार होंगे। आपकी नई संपत्ति में निवेश कर सकते हैं। भविष्य में आपके लिए सारी चीज़ें फायदेमंद साबित होंगी। आपके शुभ समय की शुरुआत हो चुकी है। नौकरी पेशा वाले लोगों को बेहतर मौके भी प्राप्त होंगे। आपके काम में नयापन हो सकेगा। बच्चों के साथ आप किसी काम से यात्राएं कर सकते हैं। घर परिवार में आनंद उत्सव का आयोजन हो सकते हैं जिनसे पारिवारिक खुशियों में निरंतर बढ़ोतरी हो सकती हैं। आपकी सेहत भी अच्छी बनी रहेंगी। आपको चारों तरफ से लाभ ही प्राप्त होंगे। आपको अच्छी नौकरी भी प्राप्त हो सकते हैं। आपकी इच्छाएं पूरी होंगी। आपको सुखद जल्द ही एक अच्छी खासी नौकरी भी प्राप्त हो सकती हैं। आपका पारिवारिक जीवन भी काफ़ी सुखमय बना रहेगा। आपके विरोधियों को सफलता अवश्य प्राप्त होंगी। अचानक से आपको संतान पक्ष से बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती हैं। व्यवसाय करने वाले लोगों को अचानक से बड़ी मात्रा में लाभ प्राप्त हो सकता है। जो व्यक्ति प्रेम प्रसंग में हैं उनके प्रेम संबंधों में सफलता हासिल हो सकती है। व्यवसाय में आपको भारी फायदे हो सकते हैं। आपका वक्त बहुत अच्छा व्यतीत होने वाला है तथा शनिदेव की कृपा से आपको आपके कार्यक्षेत्र में बेहतरीन और अनुकूल परिणामों की प्राप्ति अवश्य होंगे। आप अपने कार्य क्षेत्र के अलावा अपने आप को बेहतरीन और काफ़ी अच्छे कार्यों को कर सकते हैं। आपके जीवन में चल रहे सभी प्रकार की परेशानियों से अवश्य ही छुटकारा प्राप्त हो सकता है। मिथुन राशि वाले लोगों को वाहन सुख की प्राप्ति हो सकती है। मित्रों, आगे की जानकारियां सारी की सारी रहस्यमय रहेंगे, इसलिए आप लोगों से विनती है कि आप आगे की जानकारियों को जानने से पहले कहीं एकांत में और अकेले हैं तभी वीडियो को देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि आगे की जानकारियां सारी की सारी रहस्यमय रहेंगी। आपके कामकाजों के तारीफें होंगे। आप जरूरत के हिसाब से अपनी आर्थिक स्थितियों में बदलाव कर सकते हैं। आप लोगों को वाहन सुख की प्राप्ति होंगे। तकनीकी क्षेत्र से जुड़े लोगों को अच्छा खासा फायदा भी प्राप्त हो सकता है। मानसिक तनाव में आपकी कमियां होंगी। कार्यस्थल में साथ काम करने वालों को विश्वास प्राप्त होंगे। आप लगातार प्रगति प्राप्त कर सकते हैं तथा आपको आपके कार्य क्षेत्र में बड़ी खुशखबरी भी प्राप्त होंगे। आपके जीवन के हर सुख सुविधाओं को पूर्ति कर सकते हैं। आप अपने निश्चित आय के अतिरिक्त कमाई भी कर सकते हैं। आय के संसाधनों में वृद्धि होंगे। नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को सफलता भी प्राप्त हो सकते हैं तथा आपको बताना चाहेंगे कि प्रेम संबंधित मामलों में आप काफ़ी भाग्यशाली बने रहेंगे। आपके भाग्य के सितारे बुलंद रहेंगे। गणपति के आशीर्वाद से आप अपने सभी कार्य को सिद्ध कर सकते हैं। आपका समय शानदार बना रहेगा। पति पत्नी के बीच भी नोकझोंक खत्म होंगे।
आपके संबंधों में मधुरता बनी रहेंगे। आपके सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगे। सामाजिक गतिविधियों में भाग ले सकते हैं। यदि आप कहीं पूंजी निवेश करते हैं तो उसका भविष्य में आपको अच्छा खासा फल भी प्राप्त हो सकता है। आपको अपने व्यापार व्यवसाय में लगातार प्रगति के मौके भी हासिल होंगे। आप अपने विरोधियों पर हावी रह सकते हैं। आपका मन प्रसन्न बना रहेगा। मित्रों के सलाह आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। आपके परिवार के चलते नकारात्मक रूप से प्रभावित हो रहे परिघटनाएं भी दूर होंगे। आपको इस सप्ताह के अंत में परिवार के साथ शॉपिंग पर जाना पड़ सकता है तथा आपके निजी जीवन में चल रही परेशानियां खत्म होंगे। आपको नया आदमी का जरिया भी प्राप्त कर सकते हैं। आमदनी भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। आपके प्रेम संबंधों में सफलता हासिल होंगे, लेकिन उतावलेपन या जल्दबाजी में आपको बचने की जरूरत रहेंगे। प्यार करने वालों को अपने प्रियतम के बातों को सोचना समझना अवश्य चाहिए। आपको आपके जीवन में अनेक प्रकार के बड़े परिवर्तन भी देखने को मिल सकते हैं। आपको आपके दैनिक जीवन में नई खुशियां प्राप्त होंगे। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल कर सकते हैं। आप अपने कामकाज में अच्छे परिणाम हासिल कर सकते हैं। कार्यस्थल में आप अधिक मेहनत कर सकते हैं, जिसका भविष्य में आपको अच्छा खासा परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे। मिथुन राशि वाले लोगों को काफी तंदुरुस्ती और ऊर्जावान महसूस हो सकता है। भगवान कुबेर देव की कृपा से आपके सोचे हुए कार्य अवश्य पूरे होंगे। संतान की ओर से बड़ी खुशखबरी भी प्राप्त होंगे। बच्चों के प्रति आप कुछ बेहतर कार्य कर सकते हैं, बेहतर जिम्मेदारियों को निभा सकते हैं। बड़ी जिम्मेदारियां आपको हासिल होंगे। आपको अपने आप पर नियंत्रण करने की जरूरत रहेंगे। आने वाले समय में शनिदेव की कृपा आप पर प्राप्त होंगे। शनिदेव की कृपा से आपके सभी अधूरे कार्य भी पूरे होंगे तथा मिथुन राशि वाले लोगों को भोलेनाथ के विशेष आशीर्वाद प्राप्त होंगे। आपकी मनोकामनाएं बहुत ही जल्द शीघ्र पूरे होंगे। आपके नसीब में सफलता और खुशियों में बढ़ोतरी होंगे। कारोबार में और नौकरी में आपको धन की स्थितियों में परिवर्तन करने के बेहतरीन मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपको अपना सच्चा प्यार प्राप्त होंगे। लव मीटर के अनुसार आपको अपने जीवन में सफलता भी हासिल हो सकते हैं। परिवार और दोस्तों के साथ आपका समय अच्छा व्यतीत हो सकता है। लंबे समय से पारिवारिक जीवन में, पारिवारिक दाम्पत्य जीवन में आ रहे तनाव दूर होंगे तथा परिवार के साथ आप किसी महिला के साथ इंटरेक्ट हो सकते हैं। विद्यार्थियों को भी प्रतियोगिता परीक्षा में अच्छी सफलता भी प्राप्त होंगे। आपको अपने कदम को संभल संभल कर चलने की विशेष जरूरत रहेंगे। गणेश जी आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाले हैं, आपके सुख साधनों में बढ़ोतरी करवाने वाले हैं। आप अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में सफलता को प्राप्त करके अपनी अलग छवि बना सकते हैं। मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि स्वयं महादेव इस सावन के महीने में आपको शुभ संयोग की प्राप्ति होंगे। आपको अपने जीवन में सफल होने से कोई रोक रोक नहीं सकता। आर्थिक स्थितियां भी मजबूत बने रहेंगे। परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। आपका सपना पर्याप्त हो सकता है। आप उन समस्याओं से छुटकारा पाने में सफल रहेंगे जिन्हें आप काफ़ी लंबे समय से पीड़ित कर रहे थे। आपको नए अवसर भी प्राप्त होंगे जो आपकी पदोन्नति के बढ़ा सकती हैं।
मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको नौकरी व्यवसाय के क्षेत्र में इस महीने अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। आपकी सभी ज़रूरतें पूरी होंगी। आपका जीवन भी काफ़ी आनंददायक रहेगा। भाग्य एक फूल की तरह खिलने वाला है। कोई भी आपको सफल होने से रोक नहीं सकता। आपकी स्थितियां बदलेंगी जो आपके दिमाग को खुश कर देगा। माता पिता का समर्थन भी परिवार में सबसे अधिक आपको प्राप्त होंगे तथा व्यापारियों को व्यापार में भारी मुनाफे भी प्राप्त हो सकता है। आपके कलात्मक और रचनात्मक शक्ति में अचानक से बढ़ोतरी हो सकती है जो आपको काफ़ी लंबे समय तक लाभान्वित कर सकता है, आपको लाभ दिला सकता है। महादेव की कृपा आप पर साफ साफ दिखाई दे रही है जो कि आपके लिए शुभ रहेगा। परिवार में आपको शुभ समाचार की प्राप्ति होंगे और अच्छे कार्य को कर सकते हैं। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय माँ बिंदुवासिनी।